नमस्कार आप देख रहे हैं तेज़ खबर 24 और वक्ट है खबरों का दिवर शहर के सिटी कूर्ट वाली थाना शेत अंतरगत कबाडी महले में बीती रातरी आधा दर्जन की संख्या में बदमाशों एक युवक की उपर हमला कर दिया मारपीट के इस घटना के दोरान गायल को गंबीर चोटे आई हैं जिसे उप्चार के लिए संजगा निस्पताल ले जाया गया है वह इंगायल की शिकायत पर नामजद आरूप्यों खिलाप मामला दर्ज कर उनकी तलाज शुरू कर दी गई है गड़ना के संबन में मिली जानकारी के मताबिक कबाड़ी महला निवासी लल्ला नामा की उवक अपने घर के पास पहल रहा था इसे दोरान परोस में रहने वाले हिट्टू और रितिक सहित आधा दर्जोन लोगों ने उसके उपर लाठी डंडे से हमला कर दिया इस दोरान लल्ला को गंबीर चोटे आई है जिसे उसकी महिला रस्तवदार मधू द्वारा बचा कर थाने लाया गया मधू ने बताया कि बिना किसे विवाद के हिट्टू और रितिक सहित आने लोगों ने उसके जीजा पर हमला कर दिया जिसे जीजा को गंबीर चोटे आई हैं मधू घाल लल्ला को सीटी को द्वाली धाने ले जाने की वज़ा जल्दी जल्दी सिविल लाइन धाने लेकर चली आई जहां से उसे उप्चार के लिए अस्पताल भेज दिये गया है वही पुलस ने आरूप्टो के तलाज शुरू करती है है además अमार दूपान से सराहे कमाएं करह मारे आदमी हमारे व्लार का है हमारे जीजा यीवाला आबस बाइच के लिए वाजज किया है तो बोला कि हमारे क्यों मजा करते हैं बोले कि क्यों मजा करते हैं तो वह पूरे उसके घर वाले यार दोस पूरे उसको मारने लागे है आमा के ले छोड़ाने में रहे हैं किसको मारे हैं हमारे जीजा को अभी इसको लाके लेगे हैं लाला नाम है वहाई घर के बागल इसाना बात नचीत हुए बस मारने लागे हुआ है किसके जनमा रहा हुआ है जी तरहें प्रित्रिक नाम एक ठेका एक तो कहीं नाम है आप आप वह हमारा जी जयलना नाम है आपके जी जिला थे कहां पर घटना कहां पर उलिए घर के पास हुजा से ये मेरा घर है ये कवाडी मोहला अब खानें सिगाईट किये सिवर लेने इन मारा मारू नाम